Hello guys, welcome back to our channel तो दोस्तों MIUI 12 अपकी बार आपको थोड़ा जल्दी रिलीज देखने को मिलेगा and MIUI 12 के अंदर अपकी बार MIUI 11 के मुकाबले काफी सारे different changes आपको मिलने वाले है यहाँ पर जो MIUI 12 की theme application है उसकी download link सामने निकल करा चुकी है तो उसे भी आप अपने device में install कर सकते है and MIUI 12 के अंदर अपकी बार always on display के काफी सारे unlimited clock styles आपको मिलेंगे live wallpapers आपको मिलेंगे, नए fonts मिलने वाले जो कि आप यहाँ पर screen पर देख सकते है और जो आपका recent apps का interface है वो भी आपको change देखने को मिलेगा जैसे की iOS में आपको मिलता है और इसके लावा आपको MIUI 12 में camera application, notes application, refresh rate का जो UI है सब कुछ आपको change देखने को मिलेगा, lock screen का design तो सब आपको change देखने को मिलने वाला है और गाइस ऐसे interesting videos के लिए video को जरू से like कीजिए साथ में channel को subscribe करके, bell icon को press करके all select कीजिए तक कि MIUI 12 से related कोई भी optional information है तो उसकी information सबसे पहले आपको मिल जाए और गाइस जगर आपको जानना है कि MIUI 12 first batch में किनकी devices को सबसे पहले update देखने को मिलेगा तो ये video आपको उपर i button पर मिल जाएगी तो जरू से आप इस video के बाद इसे check out कर सकते हैं तो गाइस अगर हम बात करें MIUI 12 के बारे में जो MIUI 12 की theme application होने वाली उसकी download link available है कुछ ऐसा अब की बार आपको UI देखने को मिलने वाला है आप यहाँ पर देख सकते है होम आप यहाँ पर देख सकते है recommend का option आपको मिलताओ theme एपका wallpaper का live wallpaper ringtone आपको मिलताओ यहाँ पर आप का फिसरे यहाँ पर आपको changes देखने को मिलने वाले हैं यहाँ पर आपको fonts का option मिल जाताओ ए है और दोस्तों जो Redmi K20 या K20 Pro device को यूज करते हैं तो उनके लिए Always On Display का भी यहीं पर एक और नया option देखने को मिलने वाला है तो कईस अभी फिलाल के लिए अगर हम setting में जाएं Always On Display के अंदर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कुछी Limited Clock Style मिलते हैं मलब 15-20 आपको Limited Styles देखने को मिल जाते हैं तो अपकी बार आपको MIUI 12 के अंदर Unlimited Clock Styles देखने को मिलेगे जो के आप देख सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फोन्स के राइट साइड में आपको Always On Display का Option मिलेगा एंद इसमें आप देख सकते हैं काफे सारे Different यहाँ पर अलग-लग Lock Styles आपको मिलते हैं आप यहाँ पर अपनी Lock Screen पर यूज़ कर सकते हैं तो Theme Application का जो Link है वो भी मैं आपको Description कर दूँगा लेकिन दोस्तों यह आपको फीचर तभी आपको मिलेगा K20, K20 Pro में जब आप यहाँ पर चाइनीज जो बीटा रोम है MIUI की जो चाइना की लेटेस्ट बीटा रोम है अगर आप उस पर होंगे तो यह फीचर अपने आप यहाँ पर काम करना स्टार्ट कर देगा लेकिन दोस्तों मैं स्टेवल अपडेट पर उसलिए यह फीचर अभी फिलाल के लिए मेरी डिवाइस में काम नहीं कर रहा है अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे यह क्लोग स्टाइल है इसको अपलाई इसने किया है और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं रिसेंट बार का डिजाइन आपको कैसा चाहिए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी के लिए आपको ऐसा मिलता है चार आप यहाँ पर अप्लिकेशन देख सकते हैं तो यह वाला भी ओप्शन आपको मिलेगा जो MIUI 11 में है और अगर आप iOS की तरह यहाँ पर चेंज करना चाते हैं जैसे कि यह तो यह भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं तो सब ओप्शन आपको मिलेगा आपकी बार रिसेंट बार में भी चेंज आपको मिलने वाला है जो कैमरा युआई है उसमें भी चेंज यहाँ पर आपको मिलेगा अपकी बार थोड़ा सिंपल एंड यहाँ पर क्लीन क्लियर युआई आपको यहाँ पर मिलने वाला है अपकी बार गाईज जो नोटिफिकेशन पैनल का डिजाइन है वो भी आपको चेंज देखने हो बिलेगा अप देख सकते हैं यहाँ पर जो ग्लोबल डार्क मोड का फीचर है वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो यह कुछ यहाँ पर फर्स्ट लुक यहाँ पर मियुआ 12 का सामने निकल कर आया है जो कि आप देख सकते हैं तो अभी आप यहाँ पर मियुआ 12 के अंदर जो जितनी भी अप्लिकेशन है सभी में आप यहाँ पर डार्क मोड के फीचर को यूज कर पाओगे सभी में जो भी आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे उनमें भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं जो कि यहाँ एक काफी बड़ा फीचर है तो अगर हम बात करें मियुआ 12 कब तक यहाँ पर मिलने वाला है तो दोस्तो अगर आपको जानना है कि किन की डवाइस में यह मिलेगा तो वो वीडियो आपको प्राइब बटन पर एवलेबल मैंने करा दी है तो आप जरूर से उससे यहाँ पर चेक आउट कर सकते हैं और दोस्तों मियुआ 12 जैसी थीम अप्लिकेशन को अगर आप अपने डवाइस में इंस्टोल करना चाते हैं जो कि आप देख सकते हैं मैंने भी इंस्टोल की हुई है तो यह आपकी इंस्टोल नहीं होगी सबसे पहले आपको सेटिंग्स में आना पड़ेगा इसके बाद जो आपकी यहाँ पर एपस है उसके अंदर आना है मैनेज एपस में आपको आ जाना है एंड थीम अप्लिकेशन यहाँ पर आपको सर्च कर लेनी है तो गाइस यह आप देख सकते थीम अप्लिकेशन मिल चुकी है तो यहाँ पर क्लियर ओल डाटा आपको कर देना है अनिस्टोल अपडेट पर क्लिक करके आपको जो अपडेट है उसको अनिस्टोल कर देना है जैसे आप अनिस्टोल अपडेट पर क्लिक करेंगे तो जो link मैंने आपको description में दी है simply आपको उस पे click करके latest जो beta version है Chinese ROM का उसको download कर लेना है and install करेंगे तो ये आपकी यहाँ पर कुछ ऐसा काम करेगी लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर wallpapers पर अगर मैं जाता हूँ तो no connection यहाँ पर थोड़ी गेर में लिखा आ जाएगा live wallpaper भी यहाँ पर and आप देख सकते हैं कुछ ऐसा interface आपको मिलेगा recommend भी काम नहीं करता है theme भी काम नहीं करी है wallpaper काम करता है जबकि दोस्तो live wallpaper भी cannot connect to the network option आता है और यह आप देख सकते हैं आपर font में भी यहाँ पर काम करता है and ऐसा UI आपको यहाँ पर मिल जाता है तो दोस्तों मुझे आपको इस वीडियो में यही information शेयर करनी थी आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को जुरू से like करना साथ में चैनल को subscribe करके bell icon को press कर दीजिए और गाई जगर आपको Xiaomi devices के latest updates की information सबसे पहले चीए latest theme send आप देख सकते हैं यह वाले wallpaper चाहिए and जो theme application ने MIUI 12 की तो आप हमारे telegram channel को group को join कर लीजिए telegram का link नीचे description में given आप देख सकते हैं यहाँ पर theme application जो है always own display का जो latest beta version है उसको भी मैंने link दे रखा यहाँ पर तो आप इसको यहाँ पर join जरू से कर लीजिए तो जो भी latest information आएगी तो वो सब मैं आपको यहाँ पर send कर दूँगा तो guys आज की वीडियों के लिए इतना ही thanks for watching वीडियो देखने के लिए मिलेगे next वीडियो में तब ते के लिए बाई बाई दोस्तो जै हिंज जै पारत and take care